नमश्कार दोस्टों मैं संजे सिंग आपका सेल्स कोच दोस्तों मैं एक सेल्समें हूँ और आप सब लोगों से बात कर रहा हूँ आप सब बाइयो केर के मशूर सेल्समें हैं एक चीज हमेशा ध्यान रखे कि जब as a सेल्समें जब हम मार्केट में जाते हैं और अपने किसान भाईयों को मिलते हैं तो हर किसान के दिमाग में भगवान ने सिर्फ चार सवाल दिये मैं फिर से रिपीट करता हूँ हर किसान के दिमाग में भगवान ने सिर्फ चार सवाल दिये और ये चार सवाल क्या है? सवाल नमबर वन किसान को जब आप पहली बार बताएंगे कि मैं बायो केर से आया हूँ जैविक खेति के बारे मैं बताना चाहता हूँ पहला सवाल किसान बोलेगा नहीं भाई मुझे पास पैसे नहीं है नहीं भाई मेरे पास समय नहीं है नहीं मेरे पास कोई मौका नहीं है कि मैं आपसे बात कर सकूँ नहीं मैं जैविक खेती एफोर्ड नहीं कर सकता हूँ यानि कि पहला सवाल ना दूसरा सवाल जब आप किसान से थोड़ा बात करेंगे दूसरा सवाल निकलेगा दूसरा सवाल क्या है आपकी product की कीमत बहुत ज़ादा है ये दूसरा सवाल है सवाल नंबर थ्री थोड़े दिर के बाद में किसान ये सवाल उठाएगा कि भै ठीक है आपकी सारी बाते अच्छी है बट मैं आप पे कैसे भरोसा कर लो आप तो पहली बार मुझे मिल रहे है मैंने आपकी company के बारे सुना नहीं मैंने आपके बारे सुना नहीं मैं भरोसा कैसे करूँ यानि तीसरा सवाल भरोसे को लेके होता है और चौता सवाल ये बताते कस्टमर कि discount जो आप दे रहे हो ये जो deal आप दे रहे हो मुझे ये जो आप समान मुझे बेजने की कोशिश कर रहे हो इसके deal अच्छी नहीं मैं फिर से repeat करता हूँ दोस्तो हर किसान यही चार सवाल आपको पूछेगा सवाल नमबर वन नो नहीं मुझे जैवी खेती नहीं चाहिए सवाल नमबर टू आपकी कीमत बहुत ज़्यादा है सवाल नमबर त्री मैं आप पे कैसे भरोसा करो सवाल नमबर फोर आप जो डिसकाउंट मुझे दे रहे है ये अच्छी नहीं है आप जो कीमत मुझे दे रहे है ये अच्छी नहीं है तो दोस्तों अगर भगवान ने हर किसान के दिमाग में यही चार सवाल प्रोग्राम कर दिया है तो एक अच्छा से इल्समन होने के नाते आईए हम सीख लें कि इन चारों सवालों को कैसे हैंडल करना है और इन चारों सवालों को हैंडल करते हुए कैसे मुझे किसान के दिल क अंदर अपना जगा बनाना है तो फिलाल के लिए इस वीडियो में आप इस बात को समझे कि कौन से चार सवाल किसान पूछेगा आने वाले कुछ वीडियो में मैं आपसे बताऊंगा आपको बताऊंगा कि इन चारों सवालों का एक एक करके हैंडल कैसे करना है तो फिलाल के लिए जश्ट रिमेंबर किप इन बाइंड फोर कॉस्टेंज दन्यवाद